अगर आपकी बुद्धी कमजोर है आपका दिमाग चलता नहीं जहां चलना चाहिए वहां नहीं चलता बुद्धी की जड़ता को आपको खथम करना है या कोई मंद बुद्धी बच्चा है तो ऐसे व्यक्तियों को सावन में एक विशेश परियोग करना चाहिए बुद्धी की जड़ता को दूर करने के लिए आपको सिवजी के मंदिर में जाकर की सिविलिंग पर सक्कर से मिले दूद से आपको अभिशेख करना चाहिए सक्कर और दूद को मिला कर उससे अभिशेक करने पर भगवान संकर की किरपाशे आपकी बुद्धी स्रिष्ट हो जाएगी और आप चतुर हो जाएगे आपकी बुद्धी और व्यक्तियों में प्राणियों में सर्वस्रिष्ट साबित हो जाएगी धीरे धीरे आप खुद इस बात का एसास करेंगे कि आप पहले से ज़्यादा चतूर होने लगे हैं